एकड़ पराली तीन से चार हजार रुपए तक बिक रही है। हरियाणा से सबसे ज्यादा पराली का चारा राजस्थान में जाता है, लेकिन दूसरे राज्यों में पराली को भेजने में किसानों को परेशानी हो रही है। जींद के आसपास के गांव के किसान पराली खरीदकर उसे इकट्ठा करते हैं। पराली को काटकर चारे के तौर पर ट्रॉलियों में लोड करके राजस्थान, दिल्ली और अन्य जगहों पर भेजा जाता है। किसानों का कहना है कि बॉर्डर पर पुलिस उन्हें रोकती है और लोडिंग के नाम पर चालान भी किए जाते हैं, जिससे उनको नुकसान हो रहा है।
राजस्थान में हमारा सारा माल जा है। आरटीओ इनके चालीस चालीस हजार के चलान कर रहा है। मैं गाड़ी नहीं आती, इसीलिए हमारा ये धंधा हमने सरकार से यही रिक्वेस्ट है कि वो चलान पर ढील करे, इनके चलान नहीं करे, वहाँ गाँवों के लिए चारा पहुँच जाए।
कहाँ चालान कटता आपका?
चलान जी जींद में भी कटा है, हिसार में भी लकड़ी नहीं देते गाड़ियों को।
कि जो पराली यहाँ से जाती है गाड़ियों में, आरटीओ वगैरह द्वारा इनको तंग किया जाता है। अगर ये पराली वहाँ नहीं जाएगी, राजस्थान में या यूपी में नहीं जाएगी, तो किसानों को मजबूरन इसको जलाना पड़ेगा और ज़्यादा प्रदूषण फैलेगा। मेरी सरकार से यही रिक्वेस्ट है कि इसमें थोड़ी ढील दी जाए, गौओं का चारा मिल जाएगा और यहाँ प्रदूषण से मुक्ति मिल जाएगी।